हलो वर्वन मानेव सब शेक ठाखुर और आज हम बात करेंगे कि उस कॉश्चिन का अंसर कैसे करना है जो मैक्सिमम सभी इंटर्व्यूस में पोछा जाता है और वो है टेंगे अपनी विक्नेस के बारे में बोचे बताओ क्या की क्या क्या विक्नेस है पहरी चीज़ी जो जहां भी हम इंटर्वियू में जाते हैं तो वो हमारी विक्नेस के बार में क्यों पुछते हैं क्योंकि जो भी हमारी विक्नेस होगी वो को जज़ करना होता है कि वो विक्नेस उतनी स्ट्रॉंग है कि वो कंपनी को नुखान करेगी या नहीं तो मतलब हमें उनसे जादा intelligent बनके कुछ ऐसी weaknesses बतानी होती है जो शायद company को कम एफेक्ट करें या फिर company के लिए कुछ बैटर ही करें तो उसके लिए मैं आज आज आपको कुछ देने वाला हो कि कौन कौन सी weaknesses आप हो सकते हैं और अगर आपको explain करने के लिए दिया चाहे कि अब explain कीजिए कि ये weaknesses आपकी कैसे हैं यापको ये weaknesses कैसे company को आप नहीं करेगी तो आपको क्या answer करना है तो पहले question की तरफ चलते हैं और वो है tell me your weaknesses Let me give you five weaknesses मैं आपको five weaknesses बता सकता हूँ simple simple जिनसे company में जो भी job ले निकली जाएगा उसको ज्यादा effect नहीं करेगी वो सारी five weaknesses जैसे कि पहली weaknesses आप बोल सकते हो over helping कि मैं over helping हूँ कि मैं लोगों का help ज्यादा कर देता हूँ आप बोल सकते हो क्यूँ को positive और negative दोनों तरीके से देख सकते हो अगर वोगों बोलेंगे कि emotional इंसान हमें नहीं चाहिए तो आप बोल सकते हो I am emotional but in the technical way For example जो भी मेरे ले कुछ अच्छा करता है तो मेरे ले ले emotion से अंदर से कि मैं उसके ले कुछ अच्छा करो in return जैसे कि company अगर मुझे अच्छी salary दे रही है तो in return I will give more efforts towards the company That is the second weakness जो आप बता सकते हो Third weakness जो आप बता सकते हो है कि आप कभी-कभी नाम भूल जाते हो You forget the name sometime और इसको आप बोल सकते हो क्योंकि अगर आप नाम भूल जाते हो It's not a big deal क्योंकि maximum time पे आपको 2-3 बार याद करने के बाद किसी का नाम याद हो जाता है अगर तो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन हाँ, नाम याद अखना जरूरी है तो जब भी आप कभी भी कोई weaknesses बताओ तो साथ में यह ज़रूर बोल दो कि हाँ, मैं ट्वाई कर रहा हूं इन विकनेस को इंप्रूर करने के और बहुत जल्दी मैं इन विकनेस को इंप्रूर कर दूंगा या कर दूंगी तो वो चीज़ हमेशा हमें साथ में बोलनी होती है 4th weakness जो आप बता सकते हो किसी भी इंटर्वे में वो है That your handwriting is fluent आप बता जादा उस company के employees को और owner को कि हमारी handwriting कैसी है तो हमें 4th weakness हम यह बता सकते है कि हमारी handwriting थोड़ी fluent है So we can just walk on that And the last job that you can do is Overworking Means, let me explain this one Like there is one thing that is laziness There is one thing that is overworking That is also a weakness जरूरत से ज्यादा काम करना वो भी weakness है लेकिन आप बोचीज़ सकते हो क्यों? क्योंकि that is the benefit of the company That I can have to be free anytime मुझे हमेशा काम चाहिए होता है और वो benefit है company का तो यह 5 weaknesses है जो आप बोल सकते हों लेकिन इस question के answer के साथ-साथ आपको last में 2-3 चीज़े ध्यान में रखना है कि आपको एक चीज़ पका बोलना है कि मैं try कर रहा हूं इन weaknesses को improve करने की and second मैं बहुत जल्दी उझे अपने पर भरोसा है कि मैं बहुत जल्दी इन weaknesses को remove कर दूंगा तो यह इस तरही के से आपको answer करना है tell me about your weaknesses last में एक बहुत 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 आपको बता देता हूं you have to say sir I have a few weaknesses but some of my weaknesses are I am over helping and I am emotional too but I am trying to overcome these weaknesses very soon in the future and I got really good results in the past as well in the steps of improving my weaknesses and in the future I will improve these weaknesses very soon and this is the type of answer we have to keep ऐसे आपको answer करना है अगर कभी भी आपको weaknesses के बार भी में बताना हो क्या आपकी weaknesses क्या क्या है तो मैं होप करता हूं कि आपके नहीं यह वीडियो अच्छी रही होगी और आपने इस वीडियो से सीखा होगा क्या आपको इंटर्वी में कैसे कीसे question का answer करना है तो अभी और अगर आपको इस वीडियो देखनी तो मैं एक लिए टाल देता हूं जिसमें काफी सारे questions के में नहीं अंसर की है लिए टाल देता हूं जिसमें आपके interview questions अगर आपको जानना है कि अगर आपके interview questions क्या क्या पूछे जाते हैं और कैसे उनका answer करना है तो मैं link description में टाल दूगा और यहां पे i button के साथ में भी आप देख सकते हो और इसके साथ साथ अगर आपको देखने introduction कैसे देनी है अपनी तो आपकी link में description में टाल सकता हूं दिखलीजिए ताकि आपको help हो जब दी आप अपना next interview देने के रिए जाओ thanks a lot guys, please subscribe to our channel अगर आपको valuable लगा हो यह episode तो please subscribe to our channel और please try कीजिए कि आप जावाई चानल अपनेटिवे रहे interview से ताकि जब दी आप interview से जाए तो जब आपके लिए problem नहाओ thank you, thanks a lot